हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका कुछ नए अपडेट्स के साथ मेरे YouTube channel vlogger and traders में। तो चलिए आज हम कुछ जानते हैं, कुछ नई अपडेट्स के बारे में जानते हैं। जैसे कि इससे पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि सर्वे का काम शुरू हो चुका है और Lidar Servey जो कि प्लेन के थ्रू कुछ दिनों पहले कंडक्ट किया गया और अब उन्होंने बाकी जो प्रोसेस है वो शुरू कर दी है। Lidar Servey जो और पूरा जो सर्वे है उसका जो टाइम पीरियड है तकरीबन डेढ़ सौ दिन, वन फिफ्टी डेज़ का रखा गया है। और लीडार से उन्होंने जो सर्वे किया वो तकरीबन वन फिफ्टी मीटर्स का है। ओके, वन फिफ्टी मीटर्स का सर्वे वो लोग लीडार से करने वाले हैं और एक्चुअल में उतना उसकी उतनी जगह की उन्हें ज़रूरत नहीं है, बट सर्वे वो कर ले रहे हैं क्योंकि आगे चल के अगर उन्हें कहीं दिक्कत आती है तो वो शायद थोड़ी मूव इधर उधर कर सकते हैं रेलवे ट्रैक। ओके, तो इसके बारे में आज छोटी सी अपडेट आप लोगों को दूंगा जो कि सर्वे के लिए है, क्योंकि अब ये डेढ़ सौ दिन तक चलता रहेगा और जो रेलवे के जो कर्मचारी या जो भी अधिकारी हैं वो आते रहेंगे अलग-अलग जानकारी के लिए, वो अब चक्कर मारते रहेंगे। तो ओके, तो यही एक छोटी एक अपडेट है इसके बारे में, जो कि यहाँ पर वो लोग फिर से जो कि उनके सर्वे का पार्ट ऑफ सर्वे है यहाँ पर आके गए और उन्होंने एक फॉर्म फिल किया जो कि आपकी प्रॉपर्टी का पूरी डिटेल उन्होंने उसके अंदर फिल की है, जिसमें उन्होंने पूछा था कि आपके खेत में क्या है, अभी वो खेत किसके नाम पे है, कितनी पूरी पूरा एरिया कितना है ज़मीन का, आपके खेत में कोई कंस्ट्रक्शन है क्या, क्या आपके खेत में पेड़ है, कितने पेड़ है, अगर कोई बांधकाम है मतलब शेड घर वगैरह कुछ है क्या, और पाइपलाइन जो भी है, <clears throat> जो भी आपके खेत में जो भी आपने बांधकाम या जो भी किया हुआ है, जो भी है अभी मौजूदा स्थिति में, वो सब फिल करके उन्होंने एक फॉर्म में फिल करके वो फिल करके इसे ले गए। और एक शॉकिंग न्यूज़ उन्होंने दी जो कि अनएक्सपेक्टेड थी। हमने उनसे पूछा कि कितना मीटर इसकी ज़मीन लेने वाले हैं। एक्चुअली पहले तो सच बताऊँ तो वो लोग सच बताते नहीं है, बट उन्होंने बोला कि वो जो है सिर्फ साठ फुट, मीटर नहीं, सिर्फ साठ फुट ही ज़मीन लेने वाले हैं। मतलब बहुत ही कम। जो पोल अगर पिछले आपने देखा होगा, पोल जहाँ पे उन्होंने गाड़े थे ना, वहाँ से ही ज़मीन लेने वाले, मतलब जहाँ पे पोल उन्होंने गाड़ा होगा, अगर किसी के खेत में पोल गड़ा होगा तो समझ लीजिए वही लास्ट बाउंड्री है बुलेट ट्रेन की। ओके, तो बस इतना ही उन्होंने बोला था और बोल रहे थे कि बस और बढ़ेगी तो सिर्फ पंद्रह फुट और बढ़ सकती है, बस ज़्यादा नहीं बढ़ेगी। तो ये एक शॉकिंग थी। बाकी तो बस बाकी तो उनका प्रोसेस शुरू है, जो भी बुलेट ट्रेन के लिए सर्वे के लिए या डीपीआर तैयार करने के लिए जो भी वो प्रोसेस ले जा रहे हैं, क्योंकि ये जो इन्फॉर्मेशन है ये भर के फिर एक डीपीआर तैयार होगा जिसमें उन्हें सब पता चलेगा कि इस प्रोजेक्ट के लिए कितना खर्चा लगने वाला है, प्रत्येक हर किसान को या फिर पूरे यहाँ से वहाँ तक जितनी ज़मीन लेने वाली है, ज़मीन एक्वाजिशन के लिए कितना हमें खर्चा होगा लोगों को देने के लिए। प्रोजेक्ट खर्चा तो अलग से होगा, लेकिन ये खर्चा जो है कितना होगा इसके लिए ये सब सर्वे शुरू है। ओके, तो सारे सर्वे उसके बाद में वो आते रहेंगे और कुछ नए नए काम के लिए, तो इसके बारे में भी आप लोगों को अपडेट देता रहूँगा। ओके, तो ये एक अपडेट थी, होप आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, लाइक करना मत भूलना, क्योंकि लाइक करते हो तभी शायद यूट्यूब रिकमेंड करता है मेरे वीडियो को। तो चलिए, अभी तक मैंने बोला नहीं था कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लेकिन प्लीज़ जो लोग नए हैं, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। ओके, तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।